ऑटो स्पेस, ऑटो शेयरों में आज तेज रफ्तार देखने को मिल रही। तो आज दो सवाल है, एक तो ऑटो शेयरों में तेज रफ्तार है, दूसरा Tata Motors में रफ्तार कुछ ज्यादा ही तेज है। स्पेशली शुक्रवार को हमारे सभी experts जय ठक्कर, वागले साहब, सिमी जी सबकी तरफ से रिकमेंडेशन आने के बाद। तो पहले तो देख लेते हैं दिसंबर में ऑटो बिक्री कैसी रही है। कुशल हमारे साथ तैयार है बताने के लिए। कुशल बताइए।
सर नंबर्स लार्जली बेहतर साइड पर ही देखने को मिले हैं, खासकर अगर आप पैसेंजर व्हीकल्स वो आगे बोलूंगा।
सेट ऑफ नंबर्स <laughs> जी
सो Tata Motors में uh, सबसे पहले यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन सेट ऑफ नंबर्स दिसंबर महीने में आते हुए दिखे हैं।
आ गया।
<laughs> सर काफी सारे सेट ऑफ नंबर्स हैं।
हम हमने लिंक पे बुलाया इसी के लिए कि कम से कम ये तो सुनने को मिलेगा। <laughs> बताइए।
सो Tata Motors की जो घरेलू पैसेंजर व्हीकल्स बिक्री है वहां पर 50 परसेंट की ग्रोथ हमें देखने को मिली है और पैंतीस हजार दो सौ निन्यानवे यूनिट्स कंपनी बेचने में सफल रही है। हमारा अनुमान पैंतीस हजार यूनिट्स का था। ईवी का भी प्रदर्शन काफी बेहतर रहा है, जिसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। पर यहाँ पर मारुति सुजुकी को भी अगर आप देखें तो नंबर्स अनुमान से बेहतर साइड पर आते हुए दिखे हैं। एक लाख बावन हजार पांच सौ यूनिट्स के मुकाबले एक लाख तिरपन हजार एक सौ पचास यूनिट्स कंपनी बेचने में सफल रही है। एम एन एम यहाँ पर इनकी ऑटो बिक्री थोड़ी सी अनुमान से कमजोर है, हालांकि ओवरऑल ग्रोथ करीब ग्यारह परसेंट की रही है। इनफैक्ट अगर आप सीवी स्पेस देखें तो यहाँ पर दमदार प्रदर्शन Tata Motors की तरफ से फिर से होता हुआ नजर आया है, जहां पर जो बिक्री है चार परसेंट बढ़ी है। आयशर मोटर्स वीसीवी ने भी अच्छा प्रदर्शन किया है, लगभग पच्चीस से छब्बीस परसेंट की ग्रोथ यहां पर इन्होंने क्लॉक इन की है। और अशोक लेलैंड यहाँ पर नंबर जो है थोड़े से अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल दो परसेंट की गिरावट है, पर अनुमान से बेहतर साइड पर नंबर्स आते हुए दिखे हैं। तो कमर्शियल व्हीकल्स ने अच्छा प्रदर्शन किया है। टू व्हीलर स्पेस में टीवीएस मोटर्स अनुमान से कमजोर सेट ऑफ नंबर्स, इनफैक्ट जो हमारी उम्मीद थी उसके कंपैरिजन में काफी खराब नंबर्स हैं। नौ परसेंट गिरकर टू व्हीलर बिक्री आई है। हीरो मोटोकॉर्प यहाँ पर भी थोड़े से अनुमान से लेस देन एस्टिमेट्स नंबर्स आए हैं, करीब बारह परसेंट का फॉल है। और जो रॉयल एनफील्ड है आयशर मोटर्स की, यहाँ पर सरप्राइजिंगली इस सेगमेंट में काफी बेहतर साइड पर प्रदर्शन आता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट अगर आप ट्रैक्टर्स की बात करें तो यहाँ पर भी सुस्ती के संकेत देखने को मिल रहे हैं। एस्कॉर्ट्स में लगभग चालीस परसेंट की फॉल रही है और एम एन एम में भी उन्नीस परसेंट की गिरावट के साथ अठारह हजार दो सौ सत्तर यूनिट्स कंपनी ने बेचे हैं। तो ओवरऑल ऑटो नंबर्स में ट्रैक्टर्स का सुस्त रिस्पॉन्स, बट पैसेंजर व्हीकल्स और साथ ही कमर्शियल व्हीकल्स का बेहतर साइड पर प्रदर्शन आता हुआ दिखा है।
ओके, तो ये है ऑटो नंबर्स की कुछ डिटेल्स, बट इन पर्टिकुलर कुशल जो आप कह रहे थे Tata Motors, इस पर खास फोकस क्यों करना चाहिए बाजार को?
देखिए, दो तीन बड़े ट्रिगर्स Tata Motors के लिए बनते हुए जा रहे हैं, जिसमें यहाँ पर दिसंबर ऑटो बिक्री जो इनकी आती हुई दिखी है वहां पर काफी अच्छे अच्छे रिकॉर्ड्स बनते हुए दिख रहे हैं। जिसमें अगर आप देखिए देश में घरेलू बाजार में पैसेंजर व्हीकल्स में ये अब दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है। ह्युंडई को भी इसने पछाड़ दिया है। यूनिट्स में बात करें, दिसंबर में पैंतीस हजार दो सौ निन्यानवे यूनिट्स Tata Motors, Hyundai बत्तीस हजार तीन सौ बारह यूनिट्स। तो यहाँ पर हैंड्स डाउन बीट करते हुए नजर आए हैं। और पिछले 10 सालों में अगर आप देखें तो यहाँ पर रिकॉर्ड तिमाही और मासिक आधार पर बिक्री आती हुई दिख रही है। साल 2021 यहाँ पर सबसे बेस्ट रहा है इनकी पैसेंजर व्हीकल्स के लिए सिंस इट्स इंसेप्शन, मतलब जब से कारोबार शुरू हुआ है तीन लाख इकतीस हजार एक सौ अठहत्तर यूनिट्स कंपनी ने बेचे हैं। यही नहीं, कंपनी का बेहतरीन प्रदर्शन इलेक्ट्रिक व्हीकल, जहां पर इनका बड़ा फोकस पिछले साल से ही बना हुआ है। और यहां पर आप देखिए दिसंबर में पहली बार इन्होंने 2000 व्हीकल्स, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बेचने का आंकड़ा पार किया है। बाईस सौ पचपन यूनिट्स टू बी प्रिसाइज ये बेचते हुए दिखे हैं। और पिछले साल यही क्वार्टर में Q three F Y twenty one में वन पॉइंट एट परसेंट ये कुल पैसेंजर व्हीकल्स का हिस्सा था ईवी, अब 5.6% हो गया है। तो काफी सिग्निफिकेंट स्पाइक यहां पर देखने को मिल रही है। और नेक्सॉन ईवी और टिगोर ईवी तो हम देख ही रहे हैं कि मार्केट में किस तरह की यहां पर रिस्पॉन्स आता हुआ नजर आ रहा है। तो ओवरऑल ये दो तीन बड़े फैक्टर्स हैं जिस वजह से आप देखिए Tata Motors में लगातार यहां पर तेजी बनती हुई दिखी है और इसका ऑब्वियसली स्टॉक प्राइस रिफ्लेक्शन जो है, इनकी सेल्स जो है वो आते हुए नजर आ रही है। तो बेहतरीन साइड सेट ऑफ परफॉर्मेंस जो है यहाँ पर Tata Motors की तरफ से आ रहा है।
हम्म तो Tata Motors से वो स्टॉक जहां पर एक्शन भरपूर है और Tata Motors हमारे सभी experts को पसंद भी आए। जय जरा चार्ट देखिए, दीजिए अपनी राय।
जी अनिल जी, अनिल जी Tata Motors नो ऊपर में मुझे ऐसा लग रहा है कि 510 अनिल जी यहाँ से और भी लगभग इसमें फोर परसेंट का एक जगह है ऑन द इमीडिएट बेसिस 510 तक के लेवल हमें देखने मिलने चाहिए अनिल जी, और उसके ऊपर निकलता है तो बहुत ही बड़ा एक ब्रेकआउट आपको आते हुए देखने मिलेगा। अगर इमीडिएट बेसिस पे 510 के बाद देखें तो लगभग 540 50, पर मुझे तो मुझे तो ऐसा लग रहा है अनिल जी उसके ऊपर तो एक फिर से एक लाइफ टाइम हाई ये स्टॉक क्रिएट कर सकता है अबाउट 510। सो काफी बुलिशनेस नजर आ रही है अभी भी ये स्टॉक में। I think this can be one of the best stock of Jan series.
And series के लिए बेहतरीन प्रदर्शन कर सकता है, नंबर्स का भी पूरा सपोर्ट है। Tata Motors पर रखनी है नजर।